अट्रल टनल रोहतांग पीर पंजाल की अभेद परवत श्रंखला को भेद कर 10,000 फीट से अधिक उंचाई पर बनाई गई टनल कुलू और लाहॉल घाटी के बीच साल भर के लिए सीधा संपर्क मार गई लाहॉल के लोगों के जीवन में एक नया सवेरा नमस्कार दोस्तो हमारे चैनल हिम बस में आपका स्वागत है 3 अक्टूबर 2020 का दिन लाहॉल घाटी के लोगों के साथ-साथ पूरे हिमाचल परदेश के लिए एहम था इस दिन बीयारो द्वारा रोहतांग पास के नीचे बनाई गई सुरंग का लोकारपन परदान मंत्री द्वारा किया गया जिससे हिमाचल परदेश के दो हिससे आपस में सीधे जुड़ गए है इस वीडियो में हम आपको मनाली से अटल टनल रोहतांग होते हुए लाहॉल घाटी की यात्रा करवाएंगे अभी हम मनाली में हैं और शुरू करते हैं टनल की और अपना सफर आप हमारे साथ इस वीडियो के अंत तक बने रहिए ताकि आप इसके बारे में पूरी जानकारी हासिल कर सकें तो आईए दोस्तों शुरू करते हैं लाहॉल या लेह जाने के लिए मनाली को बे स्टेशन माना जाता है यहाँ पर ठहरने और खाने पीने के बड़िया विकल्प उपलब्द है मनाली से आगे एनेस थ्री पर हम अटल टनल की और बढ़ रहे हैं ब्यास रिवर के साथ साथ बनी ये सुन्दर सड़क और सामने रास्तारों के खड़ी पीर पंजाल परवत श्रंखला गर्मियों के मोसम में तो रोहतांग पास होकर इस श्रंखला को पार करके लाहॉल या फिर लद्दाख पहुंचा जा सकता था मगर सर्दियों में इस रुकावट को पार करना असंभव था लेकिन इस अभेद परवत श्रंखला को भेद कर अटल टनल रोहतांग बनाई जा चुकी है और लाहॉल के लिए साल भर अवागमन हो सकता है इस टनल का साउथ पोर्टल कुलू जिला में है जबकि नोर्थ पोर्टल लाहॉल स्पितिस जिला में है दोस्तो इस टनल से पहले मनाली से लाहॉल के सिसू की दूरी 80 किलोमेटर थी इस दूरी को तै करने में लगवग 5 घंटे का समय लग जाता था लेकिन अब टनल के माध्यम से ये दूरी मातरच 34 किलोमेटर की रह गई है और इसे एक घंटे में तै किया जा सकता है रोतांग में लगने वाला ट्रैफिक जैम और बरफीले तुफान अक्सर बाधा बन जाते थे कई बार लोग अपने वहानों में वहां फस जाते थे जिन्हें हिमाचल परदेश पुलिस और बियारों के जवानों द्वारा रेस्क्यू किया जाता था HRTC की यात्रियों से भरी बसें भी कई बार रोतांग में बरफीले तुफान की चपेट में आ चुकी है जिन्हें बाद में rescue टीम द्वारा सुरक्शित निकाला गया है कई लोग पैदल रोतांग पास पार करते हुए अपनी जान गवां चुके हैं दरसल रोतांग का लदाखी भाशा में मतलब होता है लाशों का धेर यहां कई लोग अपनी जान गवां चुके हैं इसलिए इसका नाम रोतांग रखा गया है अब लोग टनल के रास्ते से सीधा लहौल पहुन सकते हैं यहां के लोगों के जीवन में इस टनल के क्या माइने हैं इसका अंदाजा आप खुद ही लगा सकते हैं मनाली से सर्चू तक का रोड BRO यानी Border Road Organization के प्रोजेक्ट दीपक का हिस्सा है इस सुंदर सडक से टनल तक जाते हुए पीर पंजाल रेंज का अदबुत सोंद्रे देखकर मन उत्सुक हो उड़ता है पलचान से होते हुए हम सोलंग नाला पहुंचते हैं जो की एक मश्यूर टूरिस्ट प्लेस है कई टूरिस्ट यहां कुछ पल पिताते हैं यहां खाने पीने वर रुकने के इंतिजाम भी हैं सोलंग नाला से आगे चढ़ाई और तीखे मोड शुरू होते हैं धुंदी के पास दो स्नो प्रोटेक्टड टनल्स भी बनाई गई हैं यहां से हम कुछ पलों में ही अटल टनल के साउथ पोर्टल पर पहुंच जाएंगे टनल के साउथ पोर्टल पर गाड़ी रोकना अलावन नहीं है और यहां सुरक्षाकालनों से फोटोग्राफी पर भी प्रतिबंद लगा दिया गया है आपको यहां बिना रुके सीधा टनल में प्रवेश करना होता है हिमाचल परदेश पुलिस के जवान 24 घंटे इस टनल की सुरक्षा में तैनात रहते हैं खुलने के बाद से यह टनल दोपहर 2 से 3 बजे तक मेंटिनेंस के लिए बंद रहती है साथ ही लहौल घाटी के लिए इलेक्ट्रिस्टी फीडर केबल भी इस टनल के अंदर से बिच्छाई जा रही थी जिसके लिए यह टनल रात के 9 बजे से लेकर सुबा 6 बजे तक बंद रहती थी लेकिन यह काम 6 दिसंबर तक पूरा कर लिया गया है अब रात के समय में भी वहान टनल के माध्यम से आरपार हो सकते हैं हालांकि विंटर्स में लहौल घाटी में जादा स्नोफोल हो जाने की वज़े से टनल की टाइमिंग्स में टेंप्ररली बदलाव होते रहते हैं मनालिक शेत्र में अधिक बर्वबारी हो जाने की स्थिती में कभी कभी टूरिस्ट को साउथ पोर्टल वरना सोलंग घाटी में ही रोक दिया जाता है आप से रिक्वेस्ट है कि सर्दियों में बर्वबारी के मौसम में अगर आप टनल के माध्यम से लहौल जाना चाहते हैं तो लोकल गाइड्स या अथौरिटी से इसकी टाइमिंग जरूर कन्फर्म कर लें आईए अब जानते हैं इस टनल के इतिहास व इसकी कुछ विशेशताओं के बारे में जैसा कि आप जानते हैं कि लहौल व कुलू घाटियां सर्दियों के च्छे महीने आपस में कटी रहती थी क्योंकि रोतांग होकर जाने वाले रास्ता बर्व की वज़े से बंद हो जाता था लाहौल के लोगों को छे महीने तक बरफ की कैद में रहना पड़ता था जब पूर परधान मंत्री स्वरगी शिरीमती इंदिरा गांधी लाहौल के दोरे पर आई तो वो एक रात के लिए केलाउंग में रुकी तब यहां के लोगों ने उनको अपनी समस्या से अवगत करवाया और टनल बनाने की मांग उनके सुमक्ष रखी तब इंदिरा गांधी ने इस टनल का सर्वे करवाया पूर परधान मंत्री स्वरगी शिरी अटल बिहारी वाजपई की सरकार में इस टनल के साउथ पोर्टल तक अप्रोच रोड बनाने की अधार शिला रखी गई साल 2010 में कॉंग्रेस प्रेजिडेंट शिरीमती सोनिया गांधी ने इस टनल के निर्मान का शिला नियास किया और इसका निर्मान कार्य शुरू हुआ दस साल बाद ये टनल बनकर तैयार हो गई और 3 अक्टूबर 2020 को परधान मंत्री श्री नरेंद्र मोधी द्वारा इसे राष्टर के लिए समर्पित किया गया इस टनल का नाम पूर परधान मंत्री स्वर्गे श्री अटल बिहरी वाजपई के नाम पर रखा गया है इस प्रोजेक्ट का निर्मान बियरों की देख रेक में एफकॉंस, शेपूरजी पहलोंजी ग्रूप, SMEC, स्ट्राबैग AG, स्पार जियो प्राइवेट लिमिटेड आधी कंपनी के सहयोग से किया गया टनल के कुछ किलोमेटर्स की खुदाई के बाद एक बड़ी समस्या उत्पन हो गई थी टनल के उपर से बहने वाले सेरी नाला का पानी टनल के अंदर से होकर बहने लग गया उस पानी को डाइवर्ट करने के लिए कंपनीस को कड़ी मशक्कत करनी पड़ी जिसकी वज़े से टनल की कोस्ट के साथ-साथ इसकी निर्मान अबधी भी पड़ गई इस परियोजना के निर्मान के लिए बियारों को 4,000 करोड रुपए का बजट उपलब्ध करवाया गया था मगर ये टनल लगभग 32 करोड रुपए में बनकर तयार हो गई ये टनल एक सिंगल ट्यूब डबल लेन टनल है जिसका आकार भोडे की नाल की तरह है इसकी कुल लंबाई 9.2 किलो मिटर है इसकी उंचाई 5.25 मिटर और चोड़ाई 10.5 मिटर है टनल के साथ एक एमेरजेंसी एक्जिट टनल भी बनाई गई है जिसे किसी भी अपातकाल स्थिती में प्रियोग किया जा सकता है हर 500 मिटर पर फाइर एक्जिट गेट्स बनाई गई है हर 250 मिटर पर CCTV कैमराज लगाई गई है एर कॉलिटी मॉनिटरिंग सिस्टम भी लगबग हर एक किलो मिटर की दूरी पर लगा हुआ है फाइर हाइड्रेंट्स हर 60 मिटर के बाद मुझूद है टनल के अंदर BSNL द्वारा 4G सिगनल उपलब्ध करवाया गया है टनल के शुरुआत और अंत के 200 मिटर तक स्पीड लिमिट 40 किलो मिटर पर आर तै की गई है जबकि इसके अंदर 60 किलो मिटर पर आर की स्पीड से वहन दोड सकते हैं टनल के अंदर वहन रोकना या ओवर्टे करना अलाउड नहीं है जरूरी दिशा निर्देश के लिए टनल के अंदर LED लगाई गई है इस टनल में 1500 ट्रक्स या फिर 3000 कारें एक साथ गुजरते हुए समा सकती है अटरल टनल रोहतांग के बन जाने से हिमाचल परदेश की लाहूल और पांगी घाटी के लोगों को तो फाइदा हुआ ही है इसके साथ साथ मनाली से लेह की दूरी भी 46 किलो मेटर कम हो गई है ये टनल सामरिक दृष्टी से भी बहुत महत्तपून है लदाक सीमा पर सेना के वाहनों को पहुंचाने में इस टनल से बहुत फाइदा मिल रहा है अब बीयारों ने हिमाचल परदेश और लदाक सीमा पर शिंकुला पास टनल बनाने के लिए कारवाई शुरू कर दी है शिंकुलापास टरनल बन जाने से लेह पहुंचना और भी आसान हो जाएगा इसके इलावा भानुपली पिलासपूर मनाली लेह रेल प्रोजेक्ट पर भी भारती रेल मंतराले काम कर रहा है अटल टरनल रोतां को पार करने के बाद लाहूल घाटी के मनोरम द्रिश्य देखकर मन एकदम चहक उठता है चंद्र नदी इस घाटी की सुन्दरता को और बढ़ाती है नोर्ट कोटल से आगे चंद्र रिवर ब्रिज पार करके राइट साइड की और स्पीती घाटी के लिए रास्ता जाता है जबकि लेफ्ट साइड की और केलोंग वर लेह की और रास्ता जाता है लहाउल घाटी में प्रवेश करने पर सबसे नजदेक सिसू गाउं आता है ये काउं घाटी का प्रमुख टोरिस्ट प्लेस बनकर उभर रहा है सिसू लेक एंड वाटरफॉल के साथ साथ यहां की सुन्दर सडकें प्रयटकों को अपनी और अकडशित करती है लहाउल के कुछ सुन्दर द्रिश्य दिखाती हमारी एक वीडियो का लिंक के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है आप इस वीडियो को भी जरूर देखें दोस्तो अगर आप इस टनल के माधिम से लहाउल आना चाहते हैं तो प्लीज सभी इंस्ट्रक्शन को फॉलो करें यहां की शांत वादियों का भरपूर अनंद लें इस बात का खास ध्यान रखें कि यहां वहां कच्रा मत फैलाएं पुद्रत की सुन्दरता को बनाए रखें आप तनल से लहाउल आकर हुतांग पास के रास्ते से भी मनाली वापिस जा सकते हैं तो दोस्तों आपको यह वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट्स में जरूर बताएं आप अपना लहाउल एक्सपिरियंस हमारे साथ शेयर भी कर सकते हैं हमारे फेस्बुक और इंस्टेग्राम पेजिस का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा धन्यवाद जय हिंद जय हिमाचल